औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई? हम कर रहे हैं MTH202 discrete mathematics, जिसका लेक्चर स्टार्ट करेंगे हम 16, जिसमें हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फंक्शन। सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि जिसने लेक्चर नंबर 15 नहीं लिया वो पहले लेक्चर नंबर 15 अच्छे से ले, फिर लेक्चर नंबर 16 पे आए। रिलेशन से फंक्शन बनते हैं, अगर उसे पता चलेगा ना कि रिलेशन कैसे सर ने बनाए थे और बाद में कौन सी ऐसी कंडीशन लगाई थी एक रिलेशन के ऊपर कि वो फंक्शन बन गए थे, तो वो कंसेप्ट जो है ना आपका फंक्शन का क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले आपको फंक्शन का पता होना चाहिए, फिर टाइप्स का पता चलेगा। You understand? समझ लगी बात की? हिंदी में कहते हैं किस प्रकार के आप फंक्शन पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को बटन लाजमी प्रेस करें और शेयर वगैरह लाजमी कर दिया करें, क्योंकि इससे ज़्यादा लोगों का भला हो सके। चलें लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक बात क्लियर करता हूँ कि प्रीवियस क्लासेस में आपने फंक्शंस की टाइप्स पढ़ी हैं, फंक्शन पढ़ा होगा, पल्ले नहीं पढ़ा होगा। बड़े बड़े स्टूडेंट्स मुझे मिलते हैं जो कि उनका फाइनल सेमेस्टर चल रहा होता है या प्रोजेक्ट चल रहा होता है उनका, तो मुझे कहते हैं कि सर हमें फंक्शन जब से स्टार्ट हुआ है ना तब से अभी तक हमें पल्ले ही नहीं पड़ा कि फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है। वो 15 लेक्चर से आपने करनी है, और उसकी टाइप्स का तो उका मुका ही नहीं पता चला ना कि टाइप्स क्या होती हैं। तो लाजमी लेक्चर नंबर 15 लें, फिर 16 पे आएँ, then आपको जाके पता चलेगा कि टाइप्स किस तरह डिस्कस करते हैं या टाइप्स की कौन सी ऐसी एग्जांपल्स हैं, क्या कंसेप्ट है जो आपके माइंड में बैठ जाए, आपको पता चल जाए कि ये जो फंक्शन है आपके पास ये कौन सा फंक्शन है, 1 1 है, इन टू है, ऑन टू है, बजेक्टिव है, इंजेक्टिव है, सर्जेक्टिव है। You understand? समझ लगी बात की? जी हम बात करते हैं डेफिनेशन ऑफ 1 1 फंक्शन की, या उसका नाम है 1 to 1 <clears throat> या उसका नाम है इंजेक्टिव, उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले ना मैं उर्दू में समझा देता हूँ आपको, ठीक है ना, अपने अल्फाज में, कि ए के अंदर दो डिस्टेंस एलिमेंट्स हैं, उनका जो बी के ऊपर इमेज बनता है ना वो एक सेम इमेज नहीं बनना चाहिए। मैं उसकी एग्जांपल दे देता हूं, देखो ज़रा, ये समझ लो ए के एलिमेंट है तो ये बी के हैं, ये ए के ये बी के, डिफरेंट डिफरेंट इमेज बने हैं, ठीक है ना। तो ये जो है ना 1 1 है। अब ये तो मैथमेटिकली, ठीक है, मैंने वैसे वेरिएबल में करवाया आपको। ये देखो ज़रा, 1 का 7 है, ठीक है, 2 का 4 है, ठीक है, ठीक हो गया, 3 का 5 है, ठीक है, एक छूट भी गया कोई मसला नहीं है, 2 भी छूट गए कोई मसला नहीं है, लेकिन हर एक का अलग अलग इमेज आ रहा है। देखो डेफिनेशन पढ़ता हूं मैं अब। आप फंक्शन एफ ए मैपिंग हो रही है बी के ऊपर, A define B is said to be 1 to 1 function if no two Two distance, if no two distance, 1 और 2 लगा लो, ठीक है, दोनों 1 और 2 दोनों डिफरेंट है ना, डिस्टेंस है, मुख्तलिफ है। एलिमेंट्स ऑफ ए, ये ए लगा लें, ये बी लगा लें, of A have the same image in B, no नहीं होना चाहिए सेम इमेज इन बी में, दो 1 और 2 का सेम इमेज नहीं होना चाहिए, तो ठीक है। इस तरह का जो ऑपोजिट है वो देख लेते हैं जरा। देखो ए का 2 है और सी का भी 2 है, दो तो डिफरेंट इमेज हैं, ए और बी एलिमेंट्स हैं ए के, लेकिन उनका सेम इमेज आ गया 2, तो ये तो सेट नहीं होगा, रिलेशन नहीं होगा 1 1, ठीक है, 1 to 1 injective, तो क्या मतलब है फिर ये क्या होगा 1 1, समझ लगी ना बात की। हर एक अलग अलग इमेज होना चाहिए, बात सिंपल याद रखिएगा, डबल इमेज नहीं आना चाहिए, ठीक है, डबल एलिमेंट्स का इमेज नहीं जाना चाहिए बी के ऊपर। तो then क्या आपके पास होगा, आपके पास फंक्शन 1 1 होगा, 1 to 1 होगा, इंजेक्टिव होगा, याद रखिएगा। डोमेन, रेंज और कोडोमेन की बाद में बात करेंगे, सिंपल पहले हम सीख लेते हैं कि 1 1 की 4-5 एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं डोमेन और रेंज पे। चलो अगर हम इसकी बात करें, ए का 2 है, बी का 1 है और सी का 3 है, यहाँ पे कुछ छूट गया कोई मसला नहीं है, डजंट मैटर, हर एक अलग अलग इमेज है, ठीक है। तो it mean ये 1 1 है, 1 to 1 है, इंजेक्टिव है, तीन नाम है इसके, याद रखिएगा। ओके हो गया ना, क्लियर है, ये याद रखना आपने। अब दोबारा फिर इसी पे चलते हैं, ए का 2 है और सी का भी 2 है, तो ये तो देखो ना एक सेम इमेज आ गया है ए का और सी का। ए और सी डिफरेंट तो जरूर है एलिमेंट्स ए के, लेकिन ए और सी का जो इमेज आ गया वो एक सेम आ गया 2, तो ये तो 1 1 नहीं होगा। समझ लगी ना बात की। आगे ये एग्जाम्पल दी हुई थी, ये अच्छे से आपने देख लेनी है। ओके हो गया। इसी तरह बढ़ते हैं हम आगे। देखो जरा मैं अपने पास से सेट करता हूं एग्जाम्पल 1 2 3 4 5 6, 1 का 5 है, 2 का 4 है, 3 का 6 है, ठीक है। तो देखो हर एक का डिफरेंट डिफरेंट बन गया है, तो it mean क्या होगा, ये 1 1 है, क्या ये 1 1 है। अगर मैं ऐसे कर देता, अगर मैं ऐसे कर देता ये, तो then देखो जरा 1 का 5 है, 3 का भी 5 है, तो ये 1 1 नहीं है, ये 1 1 नहीं है। ये आगे जाके डिस्कस करेंगे ये क्या बला है, समझ लगे ना बात की। तो याद रखिएगा यहां तक अभी हम 1 1 की बात कर रहे हैं, मिक्स नहीं करना, ये 1 1 नहीं है। ओके, अब आगे अगर मैं ऐसे कर देता ये 1 1 भी है, ठीक है ना, ये 1 1 है, आगे जाके डिस्कस करेंगे, ये कुछ और भी आएगा फंक्शन, लेकिन मैं बताना नहीं चाहता अभी। ये 1 1 है, ठीक है ना, क्योंकि इसके डिफरेंट डिफरेंट इमेज आ रहे हैं। ओके, ये 1 1 है, क्लियर है, याद रखिएगा। ओके, ठीक है ना। इसके बाद अगर एक और एग्जांपल की बात करते हैं, यहाँ पे थोड़ा इसे बड़ा कर देते, मिसाल के तौर पे यहाँ पे 7 आ जाता, 8 आ जाता, फिर भी ये आपके पास 1 1 ही होना था। ओके, याद रखिएगा। अभी 1 1 की एग्जाम्पल हमने की है अच्छे से, हमें क्लियर हो रहा है कि 1 1 कौन सा फंक्शन होता है जिसके आपके पास इमेज कंप्लीट पूरे पूरे होते हैं, लेकिन रिपीट नहीं होना चाहिए उसका, ठीक है ना। पोस्ट इमेज, प्री इमेज जो जाते हैं ना ए से बी की तरफ, वो किसी एक पे दो इमेज नहीं होने चाहिए। अब हम इसे वाइंड अप करते हैं 1 1 को, बड़ा हो गया 1 1 के साथ खिलवाड़ है, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी एक आध एग्जाम्पल और कर लें तो बेहतर है, ठीक है। चलें देख लेते हैं। मैं अगर लिखता हूँ यहाँ पे ऐसे 1 2 3 4 5 A B, ठीक है, हाँ जी, ये 1 1 होगा ना, नहीं 1 1 होगा, ये फंक्शन ही नहीं होगा, ये फंक्शन ही नहीं होगा। देखो कभी भी एक डोमेन का जो नंबर होता है ना वो रिपीट नहीं होता, वो डबल इमेज नहीं बनाता किसी के ऊपर। तो 3 का तो डबल इमेज बन रहा है 4 और ए के ऊपर, तो ये फंक्शन ही नहीं है, ये फंक्शन ही नहीं है। फंक्शन की डेफिनेशन है कि आपकी डोमेन रिपीट ही नहीं होती, यहाँ पे तो डोमेन रिपीट हो रही है, तो ये फंक्शन ही नहीं है। ओके, अगर मैं क्या करता हूँ, ये खत्म कर देता हूँ 4 के साथ इसका रिलेशन, तो then याद रखिएगा ये फंक्शन 1 1 है। ओके, फिर ये 1 1 है, क्लियर है, याद रखना। ओके हो गया ना। तो अब डोमेन और रेंज की बात कर सकते हैं इसकी। ये जो पहले वाले एलिमेंट होते हैं ए के, वो होती है आपके पास डोमेन 1 2 3 1 2 3, और जो लास्ट वाले होते हैं वो सारी कोडोमेन होती है, वो सारी क्या होती है, कोडोमेन। दूसरे वाली सारी की सारी कोडोमेन होती है, लेकिन जिस पे इमेज बन रहे होते हैं ना 4 5 और 7, ये आपकी रेंज होती है, याद रखिएगा, सिंपल सा कंसेप्ट है। ओके बच्चे, कोडोमेन और रेंज को मिक्स कर देते हैं, ये मिक्स नहीं करना आपने। अगर हम आगे बात करते हैं तो आपके पास आपके हैंडआउट्स के ऊपर लिखा हुआ है कि इन 1 to 1 function में इमेज कैसे बनते हैं, ये पेपर में पूछ लेता है, इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि इसे भी रिवाइज करवाऊँ साथ, ठीक है, नहीं तो मैंने कहना था कि आप खुद कर लें, <laughs> ठीक है। तो ये भी मैं समझा देता हूँ। देखिए अगर इमेज सेम नहीं होंगे तो देखो ना, अगर एलिमेंट सेम नहीं है तो उनका इमेज भी सेम नहीं होगा। देखो ना, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे x1 बड़ा हुआ है, ये 1 है, ये 2 है, मतलब नंबर बता रहा हूँ, तो ये x1 और x2 image बना रहा है f of x1 के ऊपर और f of x2 के ऊपर, ये भी डिफरेंट, ये भी डिफरेंट, ये दोनों भी डिफरेंट, तो not equal आएगा फिर। ओके हो गया ना। मिसाल के तौर पे इसकी एग्जांपल है छोटी सी, देखो इधर 1 2 3 4 देख लो, ओके हो गया ना। तो ये डिफरेंट है, तो it mean कि ये इस तरह की कंडीशन लगेगी पेपर में। अगर इस तरह की कंडीशन आ जाती है ये वाली, तो याद रखना है ये 1 1 के लिए, 1 to 1 के लिए, इंजेक्टिव के लिए। ओके याद रखिएगा। ओके आगे चलते हैं। फंक्शन कब 1 1 नहीं होता? जब इमेज तो ठीक है डिफरेंट है, ठीक है ना, ये वाले एलिमेंट्स तो डिफरेंट है, लेकिन बाद में जब उसके आगे इमेज आ रहे हैं वो सेम हो जाएं, तो then हम कहेंगे ये 1 1 नहीं है, ये 1 1 नहीं है। तो इसकी एग्जांपल दूं मैं, इसकी एग्जांपल ये बन सकती है इसकी, x1 x2 f of x1 is equal to f of x2। तो ये देखो जरा, ऐसा तो ये फंक्शन ही नहीं होगा, ये तो आगे जाके टाइप्स पढ़ेंगे ना फंक्शंस की, यहाँ पे तो सिंपल ये फंक्शन ही नहीं होगा। और दूसरा हमने तो ये पढ़ा डेफिनेशन कि डबल इमेज होने नहीं चाहिए, तो it mean क्या हो गया, ये फंक्शन 1 1 नहीं होगा। ओके आगे चलो, अल्टरनेटिव मेथड है, इसी चीज को लेके चलो कि अगर ये चीज होती है तो इसकी कंट्राडिक्शन या इसकी कंट्रा पॉजिटिव क्या होगी, उलट क्या होगा, ये इक्वल होगा, ये भी इक्वल आ जाएगा। ओके ये उसने लिखा हुआ है, ये कंट्रा पॉजिटिव है, पेपर में आ चुकी है, याद रखिएगा। 1 1 फंक्शन की कंट्रा पॉजिटिव या कंट्राडिक्शन ये होती है, इमेज भी सेम हो जाते हैं और फंक्शन भी सेम हो जाते हैं। ओके याद रखना। मेरे पास एक एग्जाम्पल है, बड़ी सिंपल सी एग्जाम्पल है कि एग्जाम्पल में उसने दिया हुआ है कि एक पॉलिनोमियल है, एक फंक्शन है, उसे चेक करो कि ये जो फंक्शन है ना ये 1 1 है भी कि नहीं, ये चेक करना हमने। ओके करते हैं चेक। सबसे पहले आपने यूज करना है यहाँ पे कंट्रा पॉजिटिव का, कंट्राडिक्शन का, कंट्रेरी का। ठीक है, आपने करना क्या है, आपने एक चीज कह देनी है कि जहां पे मैं खड़ा हुआ हूं ना ये जमीन है। ठीक है, आगे जाके पता चलेगा ये जमीन नहीं है, ये तो स्काई है, ये मैंने उलट कहा था, मैं तो जमीन पे नहीं हूं, मैं तो स्काई पे हूं। ठीक है ना, समझ लगी बात की, मैं स्काई में हूं। ये ऐसे कह दें, इसकी एग्जाम्पल है बड़ी सिंपल सी एग्जाम्पल कि ये जो व्हाइट बोर्ड है ना, ये व्हाइट बोर्ड नहीं है, यहाँ पे कोई दरवाजा लगा हुआ है, कोई गेट है, तो मैं ना एंटर होने की कोशिश करता हूँ, समझ लगी बात की। लेकिन जब मेरा सर लगा दीवार के साथ या व्हाइट बोर्ड के साथ, तो मुझे पता चला ये व्हाइट बोर्ड ही है, दीवार है, ये गेट नहीं है। समझ लगी बात की, यहाँ एंटर होने का रास्ता नहीं है। तो it mean जो मैंने पहले एक इजहार किया कि ये जो क्या है, ये बेसिकली मेरे पास गेट है, तो जो मैंने वो बात कही, लेकिन बाद में वो बात मेरी रिजेक्ट हो गई, वो कंट्राडिक्शन हो गई, समझ लगी बात की, वो गलत हो गई, जो मैंने बात कही थी वो गलत हो गई, समझ लगी बात की। तो ये होती है कंट्राडिक्शन, कंट्रा पॉजिटिव। ओके, एक बात आप कहते हो लेकिन वो बात होती नहीं है, बाद में एंड पे जाके पता चलता है ये तो मैं गलत था, जो मैंने बात कही वो गलत है। तो इसे कहते हैं कंट्रा पॉजिटिव या कंट्राडिक्शन या कंट्रेरी, याद रखिएगा। ओके, इसी की बेस पे आपने एग्जांपल्स करनी है 1 1 की। किसी भी फंक्शन को प्रूव करने के लिए आपने ये कंट्राडिक्शन, कंट्रा पॉजिटिव, कंट्रेरी को यूज किया करना है। जी सबसे पहले हम स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। गिवन है मेरे पास, डिफाइन किया गया है, रियल से रियल मैपिंग है और बाय फंक्शन दिया गया f of x equal to 4x minus 1 for all, हर एक एक्स जो है ना वो आर में से है। तो आपने प्रूव करना है जी f is 1 to 1, ठीक है। ये स्टेटमेंट, ये सारा सोल्यूशन स्टार्ट हो गया यहाँ से। गिवन लिख के आपने सारा ये लिखना है, f is 1 to 1 आपने प्रूव करना है, ये लिखना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने कॉमाज लगाए हुए हैं ये, ठीक है, inverted commas. Then let x1 x2 belong to R, absolutely, ठीक है। तो बाद में इसके लाइन के नीचे आपने ये लिखना है we prove that, ये चीज़ जो है ना आपने प्रूव करनी है, तो आपके पास जो फंक्शन है ना वो 1 1 हो जाएगा। ओके, समझ लगी ना बात की। तो ये कंडीशन याद रखिएगा, ये कंडीशन होती है 1 1 की। करना क्या, सपोज ऑन कंट्रेरी, ठीक है, कंट्राडिक्शन आपने करवानी है, वो कैसे होगी देख लेते हैं। सपोज ऑन कंट्रेरी क्या किया मैंने ये not equal को इक्वल ले लिया, देखो ना उलट है, not equal है, मैंने इक्वल ले लिया, उसका उलट ले लिया। अब मैं व्हाइट बोर्ड की तरफ जाऊंगा, जब सब टकराएगा मेरा दीवार के साथ मुझे फिर पता चलेगा ये तो व्हाइट बोर्ड है, गेट नहीं है, ठीक है। तो ये not equal को मैंने इक्वल ले लिया और देखो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी है, 4x minus 1, यहाँ पे 1 लगाओ तो यहाँ पे आ जाएगा 4x 1 minus 1। तो बाय डेफिनेशन ऑफ एफ क्या हो जाएगा आपके पास, जहाँ पे x है वहाँ पे 1 और फिर यहाँ पे 2 लगा देना, यहाँ पे 2 है ना, यहाँ पे 1 है, 1 2 लगा देना है। तो -1 हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, कट जाएगा, फिर 4 हो जाएगा, डिवाइड होगा, तो x1 equal to x2 आ गया। तो then आप क्या कह सकते हो, आप कह सकते हो सो मैंने ये लिया विद इसके साथ ये आ गया, ठीक है। लेकिन ये तो कंट्राडिक्शन है, which is contradiction है, ये तो उलट है, ये तो हमारे प्रूफ का हिस्सा ही नहीं है, ये तो टोटली उलट हो गया, ये भी इक्वल आ गया, ये भी इक्वल आ गया, which is contradiction. So f of x1 not equal to f of x2 with x1 not equal to x2, तो f is 1 to 1। समझ लगी ना बात की, not equal था इक्वल कर दिया तो ये कंट्राडिक्शन हो गई। जी डियर स्टूडेंट्स, अगर हम आगे बात करें तो आपके पास लॉजिक्स आ गए हैं अब, जो ऑब्जेक्टिव में पूछे जाएंगे, अंडरस्टूड पूछे जाएंगे, पक्के पूछे जाएंगे, याद रखिएगा, पक्के 2 नंबर हैं ये वाले पैच के, ठीक है। देखो ज़रा, कहता है कि अगर आपके पास 1 1 फंक्शन है, ठीक है, तो 1 1 फंक्शन के अंदर आपकी मैपिंग एक्स और वाई के ऊपर है, तो ये बताओ कि इसके अंदर 1 1 फंक्शन कितने आपके क्रिएट हो सकते हैं एक्स और वाई के ऊपर अगर आप मैपिंग आप करवाते हो तो।
समझ लगी ना बात की? तो याद रखिएगा उसके लिए एक फॉर्मूला मैंने खुद से क्रिएट किया है और बिल्कुल एक्यूरेट आंसर आता है, ठीक है। तो वो आपने माइंड में रखना है कि सर ने कैसे करवाया था। सबसे पहले देखें ज़रा, सबसे ज़्यादा कितने हैं, 4। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे 4 - 0, 4 - 1, 4 - 2, 4 - 3 करना है, ठीक है। समझ लगी बात की? ये तरीकाकार होगा इसका, सिंपल सा तरीकाकार है, ओके। याद रखिएगा एंड पे इन दोनों की डिफरेंस आती है, एंड पे इन दोनों की डिफरेंस आती है। जो यहाँ पे, यहाँ मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर होता आपके पास 2 ओनली, तो यहाँ पे आता 4 - 2, 4 - 2 आ जाता है यहाँ तक के पास, फिर ये फैक्टर आपका ख़त्म हो जाना था। तो मल्टीप्लाई करें 24 आएगा, ओके, क्लियर है। उसके बाद एक नोट है, बड़ा कमाल का नोट है, ये भी पेपर में आता है बड़ा ज़्यादा। लिखा हुआ है a graph of a function f is 1 to 1 if and only if every horizontal line intersect the graph in at most one point, at most one point. समझ लगी बात की? कहता जो ग्राफ है ना आपका 1 to 1 का, वो एट मोस्ट एक पॉइंट पे कट करेगा। एट मोस्ट, एट लीस्ट होता है कम से कम, ज़्यादा ज़्यादा जितने मर्जी, ठीक है। एट मोस्ट आपके पास क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना, ज़्यादा से ज़्यादा वो आपका एक पॉइंट पे कट करेगा, एक से दो भी कर सकता है, ठीक है। तो देखो ज़रा दो पे हो रहा है ये भी, और ये आपके पास क्या है, ये आपके पास पैराबोला है, कौन सी पैराबोला, ओपन, ठीक है ना। तो ये आपके पास कोई लाइन है, ये आपके पास पैराबोला है। तो देखो ये आपके पास एट मोस्ट वन पॉइंट पे आपके कट कर रहे हैं एट मोस्ट, ठीक है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा दो पे कर सकते हैं, तीन पे भी कर सकते हैं, याद रखिएगा। जी डियर स्टूडेंट्स, अगर हम आगे बात करते हैं तो आपके पास ऑन टू फंक्शन है, ठीक है। ऑन टू फंक्शन की हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखें ज़रा ऑन टू फंक्शन में क्या करना है, याद रखिएगा इसमें वाज़ेह इमेज आपको दिखाई देंगे। देखो एफ ऑफ 1 जो है वो ए के equal, f of 2 is equal to B के, और f of 3 is equal to C के, और f of 4 is equal to D के। तो ये ना वाज़ेह इमेज बनाएगा, हर एक का एक एक अलग अलग इमेज वाज़ेह बनेगा। और एक और बात याद रखिएगा, यहाँ पे कुछ भी बाकी नहीं छूटना चाहिए, कोई एलिमेंट अगर बाकी छूटते हैं तो वो फिर आपके पास 1 to 1 बन जाएगा, ऑन टू नहीं रहेगा, ठीक है ना। ये देखो ये इसकी एग्जाम्पल है, यहाँ पे ये 1 to 1 की एग्जाम्पल है, यहाँ पे एक एलिमेंट छूटा हुआ है तो ये बेसिकली ऑन टू नहीं बनेगा, ये 1 to 1 बनेगा। ओके, ये डिस्कस कर लेते हैं बाद में। सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। फंक्शन एफ है जो कि मैप हो रहा है ए से बी की तरफ, ये प्री इमेज होता है, ये पोस्ट इमेज होता है, याद रखिएगा। और ये डोमेन होती है और ये को डोमेन होती है, ठीक है। इस सेट टू बी पेपर में पूछा हुआ था ये वाला, दोबारा फिर याद आ गया मुझे। ए उसने पूछा हुआ था क्या होता है, आपने कहना डोमेन, और बी क्या होता है जी, को डोमेन। ओके, और इसके जो इमेज बनते हैं ना इसके अंदर सेट के, वो आपके पास रेंज होती है। ओके, Is said to be if for all b belong to B there is an element a belong to A such that f of A is equal to B। वही यही बात कह रहा हूं ना कि आप A में से एक एलिमेंट लो, उसका आगे इमेज पड़ा होना चाहिए। तो A का 1 का इमेज A है, 2 का B है, 3 का C है, 4 का D है। समझ लगी ना बात की। बाद इमेज होंगे ना तो आपके पास ऑन टू फंक्शन होगा और यहाँ पे कोई भी नंबर छूटना नहीं चाहिए, कोई भी एलिमेंट छूटना नहीं चाहिए। छूटेगा तो वो 1 1 बन जाएगा, नहीं तो फिर ऑन टू आपका बनेगा अगर पूरे पूरे वाज़ेह इमेज आपको पता चल रहे हैं तो। कोई भी डेफिनेशन है उसे रट्टा लगाने के लिए उसे समझने की जरूरत होती है, ठीक है। अगर मुंह उठा के रट्टा लगा देंगे तो वो आर्जी तौर पे याद रहेगी, फिर भूल जाएगी। देखो जरा आप, ये जो लिखा हुआ ना f of A is equal to B, basically ये यही चीज लिखी हुई है। देखो यहाँ पे आप पहले पुट करो 1, ठीक है, फंक्शन के हिसाब से एक ही जगह पे 1 लगाया और आगे क्या आंसर आया ए, तो ये बना कि नहीं बना, ठीक है। इसी तरह आप 2 लगाओ तो क्या आंसर आया बी, तो ये बन गया। इसी तरह आप 4 लगाओ, 4 तो आंसर आएगा डी। समझ लगी ना बात की। तो ये फुलफिल कर रहा है पूरा पूरा कंप्लीट, ये होता है ऑन टू फंक्शन। ओके, अब ना दो नोट्स हैं, ऐसे नोट्स हैं जो पेपर में पूछे जा चुके हैं, मैंने जानबूझ के लिखे हैं। यही तो हमारे जो लेक्चर्स होते हैं उसकी खासियत होती है कि हम क्या करते हैं, पेपर में आने वाली चीजें जो है ना वो डिटेल के साथ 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 बताते हैं। समझ लगी ना बात की। तो इसीलिए तो आप हमें लाइक करते हैं, thank you. देखो जरा रेंज एफ, रेंज इसकी एफ की कौन सी जिसके ऊपर इमेज बनते हैं ए बी सी डी, तो range f is equal to codomain f। समझ लगी बात की। ऑन टू में रेंज और कोडोमेन दोनों सेम होती हैं, दोनों सेम होती हैं, याद रखिएगा। Range of f and codomain of f दोनों इक्वल होंगी, याद रखिएगा। क्लियर है, कोई मसला नहीं आना चाहिए। फंक्शन की रेंज और कोडोमेन सिर्फ एक ही फंक्शन में सेम होती है, वो ऑन टू में, याद रखना है बस माइंड में। ओके, आगे चलते हैं। नोट है 1 to 1 में क्या होता है, रेंज जो है ना वो सबसेट होती है 1 to 1 में कोडोमेन की। देखो रेंज कौन सी है, 5 6 8 9, ये रेंज है। अब पूरी कोडोमेन क्या है, 5 6 7 8 9, एक एलिमेंट तो बढ़ गया ना, बड़ा सेट हो गया, सुपर सेट बन गया। ये हो गया सुपर, ये हो गया सब सेट, ठीक है ना, समझ लगी बात की। तो ये पॉइंट जो ना याद रखिएगा, ये पेपर में पूछे हुए थे दोनों ही, दोनों क्या, यहां पे भी वो चीज पूछ लेता है, वाज़ेह इमेज वाली बात भी, तो याद रखिएगा। अब याद रखिएगा कि पेपर में जो क्वेश्चन पूछता है ना वो ये कौन सा रिलेशन है, कौन सा फंक्शन है। यहाँ पे एफ भी हो सकता है, या ऐसे कह सकता है ये रिलेशन कौन सा फंक्शन है, तो यहाँ पे एफ भी हो सकता है, ये फंक्शन कौन सा फंक्शन है।
समझ आ गई बात की, याद रखिएगा। अब चेक कर लेते हैं, पेपर में इस तरह पूछता है, ए दे देता है, बी देता है, एक रिलेशन दे देता है या एक फंक्शन दे देता है, कहता है कौन सा फंक्शन है बताओ। तो याद रखिएगा ये पेपर में कंसेप्ट आना ही आना है, पक्का आना है, पक्का आना है ये, ठीक है। देखो जरा, सबसे पहले आप रफली ओवल बना लें, ठीक है, 1 2 3 लिख लें, ए बी सी लिख लें। जैसे रिलेशन रिलेट हो रहा है वैसे रिलेशन को रिलेट करवाएं। देखो ओके, ये लो, तो ये किसमें हमने पढ़ा था, वादे image f of 1 is equal to A, f of 2 is equal to B, f of 3 is equal to C। किसमें पढ़ा था बताओ? हाँ जरा, ऑन टू में पढ़ा था। किसमें पढ़ा था? ऑन टू में। याद रखिएगा ये फंक्शन कौन सा होगा, ऑन टू होगा। क्लियर है? तो याद रखिएगा ये जो इमेज है ना, जरूरी नहीं है सीधे सीधे लिखे जाएं, ये ऐसे भी हो सकता है। ये लो, तो ये फिर भी आपके पास ऑन टू ही है, क्योंकि यहां पे वादा कुछ भी नहीं बचा। याद रखिएगा ये फिर भी ऑन टू ही है। क्लियर है? माइंड में बैठाने वाली बात है, ये वाली कंसेप्चुअल चीज थी। जी डियर स्टूडेंट्स, आपके पीडीएफ जो आपकी बुक है उस पर ये एग्जांपल्स दी गई हैं, ज़रा हम ये क्लैरिफाई कर लेते हैं कि ये एग्जांपल्स कौन कौन सी हैं, ठीक है। सबसे पहली एग्जांपल है A B C 1 2 3। तो देखो ज़रा, यहाँ पे आपके पास ए से 2, बी से 1 और सी से 2, तो एक ही एलिमेंट बी के आया कि डबल इमेज बन गए हैं। 1 1 होगा ना ये, है ना, ये 1 1 होगा ना, नहीं 1 1 होगा। डबल इमेज होने नहीं चाहिए, डबल इमेज आने ही नहीं चाहिए। डिफरेंट एलिमेंट्स के आपके पास एक एलिमेंट बी के ऊपर डबल इमेज नहीं जाना चाहिए, ठीक है ना। तो ये 1 1 नहीं है, लो ओके हो गया। और ये ऑन टू भी नहीं है फिर, ओके हो गया ना, ये 1 1 है ना ये ऑन टू है। चलो जान छूटी इससे, ओके जाओ जी। <laughs> Okay, not onto function, not 1 1। अब आगे ये देख लेते हैं, इसमें अगर रेपिटेशन आ जाती है कोई मसला नहीं है, लेकिन एक बात याद रखिएगा ये 1 1 नहीं होगा। फिर अगर डबल इमेज आ रहा है ए के ऊपर, ए का 3 के ऊपर, बी का 3 के ऊपर, तो ये 1 1 नहीं है, ये तो क्लियर हो गया। लेकिन ये ऑन टू में होता है ऐसे, ये ऑन टू फंक्शन होगा, ये याद रखिएगा, घुमाने के लिए, परेशान करने के लिए। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो आपके पास फंक्शन 1 1 नहीं है, मे बी वो ऑन टू हो, ठीक है। तो याद रखना है ये वाला पॉइंट, ओके। तो सिंपल सी ये एग्जांपल थी इसकी, ये देख लेनी है आपने। डिफाइन आपने करना है जी, एक आपके पास फंक्शन है R to R define किया गया है, उसकी वैल्यू दी गई f of x equal to 4x minus 1, वही पीछे वाला, इसे ऑन टू आपने फर्ज करना है, प्रूव करना है। तो फर्ज कर लो, पुट कर लो y is equal to f of x, पता है ना। तो आप यहाँ से x की वैल्यू निकालोगे क्या आएगी, x equal to 4 y plus 1 divide by 4 आएगी। पुट इन 1 कर देना, इसका नाम आप 1 दे देना। तो देखो ज़रा 4 के साथ 4 कैंसिल, y plus 1 तो माइनस 1 पहले पड़ा हुआ है तो y आ गया। तो ऑन टू फंक्शन में f of x equal to y आपने प्रूव करना होता है, ये वाली चीज़ जो पुट किया है ना यही आपका एंड पे आना चाहिए। सो f is on to. अब हम आगे देखते हैं काउंटर एग्जाम्पल। इसकी काउंटर एग्जाम्पल की बात करते हैं। सिंपल सी चीज़, आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि आपके पास एक सेट ऐसा है जो इंटीजर सेट है, डिफाइन किया ना आपने इंटीजर पे, आप नेचुरल पे भी कर सकते हैं, आप किसी पे भी कर सकते हैं, आप रैशनल पे भी कर सकते हैं। तो इंटीजर पे आपने डिफाइन किया h को, तो h of n is equal to, आपने क्या करना है, वहाँ पे f of x है, वहाँ पे a, यहाँ पे आपने कर देना है h of n is equal to 4x है, यहाँ पे n कर देना है, -1 कर देना है। Let m belong to z है, इंटीजर है, मतलब कि इसे हम बटे की फॉर्म में नहीं लिख सकते, एंड n को भी। तो सच that आपने क्या किया, h of n जो है ना उसे m put कर दिया और वहाँ पे वैल्यू लगा दी और इसका नाम 1 कह दिया। यहाँ से आपने n की वैल्यू निकालनी, जैसे वहाँ पे आपने किसकी वैल्यू निकाली थी, x की, ठीक है ना। तो n की वैल्यू निकालोगे ना तो ये निकलेगी आपके पास m minus 1 over 4। जैसा कि हमें पता है कि ये जो बटे में आ गई है ना ये वाली स्कीम, तो ये जो है ना इंटीजर तो बटे में होता ही नहीं है, मे और मे not भी। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ऐसी सूरत हो गई अगर ये 5 हो जाए, m 5 हो जाए और 5 माइनस 1 4 हो जाए, 4 बाई 4 1 आ जाए, फिर ठीक है, फिर ये इंटीजर को बिलोंग कर गया। तो इसका मतलब है ये ऑलवेज ट्रू नहीं हो सकता, हर एक कंडीशन के ऊपर ट्रू नहीं हो सकता कि ये इंटीजर ही हो, मे और मे not भी, ठीक है। तो ये थ्योरी में उसने लिखा हुआ है आपके पीडीएफ में। तो फिर एंड पे क्या करते होते हैं, एक और कंडीशन रह जाती होती है, वो जीरो पुट कर देते होते हैं। को m is equal to 0 put करके देख लो, यहाँ पे पुट इन 1, तो क्या यहाँ से वैल्यू निकालो n is equal to 1 by 4, तो n other fraction आ गई आपके पास, does not belong to Z। So आप कह सकते हो h is not onto, क्योंकि ज़्यादा जो पॉसिबिलिटीज आपके पास आई है ना वो बटे वाली आई हैं। तो ये आपकी काउंटर एग्जाम्पल थी, ऐसी एग्जाम्पल थी जिसमें आपका जो फंक्शन है वो ऑन टू नहीं है, ओके। और ग्राफ आप खुद कर लीजिएगा, ग्राफ वाला जो एट लीस्ट 1 पॉइंट उसने लिखा हुआ है तो वो आपने खुद करना है, ठीक है ना, कर सकते हो ना, तो अच्छे से कर लीजिएगा। आगे जो है ना मैं डिटेल के साथ आपको पढ़ाता हूँ, ऑन टू वाला जितना भी कंसेप्ट है वो आपने खुद करना है। जैसे 1 1 के लिए मैंने छोड़ा ना आपके लिए, ऐसे ऑन टू के लिए मैं छोड़ रहा हूँ, आप खुद करिएगा। अच्छा जी, अगर हम आगे बात करते हैं तो आपके पास बाइजेक्टिव फंक्शन है। बाइजेक्टिव फंक्शन ऐसा फंक्शन होता है जो 1 1 भी होता है और ऑन टू भी होता है। तो इसका मतलब बाइजेक्टिव के लिए बाई का मतलब दो है, तो ये दो फंक्शन की जो कह लो कि कॉम्बिनेशन है।
1 1 का और ऑन टू का, याद रखिएगा, ठीक है। चलें जी, डेफिनेशन देख लेते हैं। Bijective function, if a function, एक मैप हो रही है, ए से बी मैपिंग आ रही है, is 1 1 and onto, 1 1 भी हो और ऑन टू भी हो, is called bijective function. For example ये देख लो, हर एक का वाज़ेह इमेज है, ठीक है, डबल इमेज नहीं जा रहा, डबल इमेज जाएगा तो 1 1 1 to 1 या 1 1 नहीं होगा, इंजेक्टिव नहीं होगा। और दूसरा अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं छूटा तो ऑन टू होगा। समझ लगी बात की? तो देख लो ये ऑन टू भी है, ये 1 1 भी है, तो इसका मतलब क्या होगा, ये बाइजेक्टिव है। ओके, देख लो वाज़ेह इमेज जा रहे हैं हर एक के ऊपर, डबल इमेज जाएगा तो वो 1 1 नहीं होगा, अगर यहाँ पे कुछ छूटेगा कोई नंबर तो वो ऑन टू नहीं होगा। तो देखो ये दोनों चीज़ों को फुलफिल कर रहा है कि ये आपके पास 1 1 भी है, वाज़ेह वाज़ेह इमेज लेके जा रहा है, और यहाँ पे कोई नंबर भी नहीं छूटा, तो इसका मतलब ये ऑन टू भी है, तो इसका मतलब क्या होगा, ये बाइजेक्टिव है। ओके, अब है इनटू फंक्शन, कि इनटू फंक्शन क्या होता है। इनटू फंक्शन बच्चे बहुत ज़्यादा मिक्स कर जाते हैं, याद रखिएगा। सबसे पहले याद रखना है कि आपकी डबल इमेज होनी चाहिए। डबल इमेज है किसी की, देख लो डबल इमेज किसी एक नंबर पे दो इमेज आने चाहिए, 1 6 और 4 6। इसका मतलब ये यहाँ पे 1 1 नहीं है, एक बात तो क्लियर होगी। एक नंबर छूट भी गया, ये ऑन टू भी नहीं है, ना ये 1 1 है ना ये ऑन टू है, एक नंबर भी छूट गया, तो इसका मतलब ये क्या होगा, इनटू फंक्शन होगा। ऐसा फंक्शन जो 1 1 भी ना हो, ये आपने खुद लिखना है, डेफिनेशन लिखनी है। ऐसा फंक्शन जो 1 1 भी ना हो और ऑन टू भी ना हो, तो ऐसे फंक्शन कहते हैं इनटू फंक्शन। क्या, कौन सा फंक्शन कहते हैं, इनटू फंक्शन। आगे हम कांस्टेंट और आइडेंटिटी फंक्शन के बारे में डिस्कस करते हैं। अभी आपके पास एक एग्जांपल है जिसे आपने बाइजेक्टिव शो करना है। एक आपके पास फंक्शन है, उसे आपने सबसे पहले 1 1 करना है, फिर ऑन टू करना है, तो बाइजेक्टिव हो जाएगा। ओके, समझ लगी ना बात की। तो 1 1 की भी एग्जाम्पल मैंने करवाई हुई है और ऑन टू की भी करवाई हुई है, उन दोनों को इकट्ठा कर लेना हमने बस, और कुछ नहीं करना। देखो जरा, सबसे पहले क्या करना है, डिफाइन जैसे भी उसने किया हुआ है वो लिख देना आपने, f is 1 to 1 या 1 1। We have to prove that f of x1 not equal to f of x2 with image भी आपके not equal होने चाहिए। x1 और x2 belong to R है, ठीक है। तो क्या करना है, सपोज ऑन कंट्रेरी करना है कि इन इक्वल कर देना इनको, क्या कर देना, इक्वल करके अब ये भी इक्वल आने चाहिए, तो सपोज ऑन कंट्रेरी हो जाएगा आपका, कंप्लीट कंट्राडिक्शन आ जाएगी। देखो ये किसके बराबर है, डेफिनेशन ऑफ एफ, ये आपके पास एफ ऑफ x1 किसके बराबर होगा, यहाँ पे 1 लगा दें तो 2 के लिए 2 लगा दें यहाँ पे, ठीक है ना, 1 की जगह पे, taking cube root on both side, तो ये कट गया 3 के साथ 3, आपके पास आ गया x1 equal to x2, तो which is contradiction. सो आप कह सकते हो, देखो आपने इक्वल का लिया तो आपके इमेज भी इक्वल आ गए, तो ये तो उलट हो गया, ये तो कंट्राडिक्शन होगी ना। तो क्योंकि हमने सपोज ऑन कंट्रेरी लिखा हुआ है ये वाला, ये तो हमने उलट लिखा हुआ है, लेकिन आ कुछ गया है, तो it mean कि आप क्या कह सकते हो कि ये दो इमेज है ना, ये not equal हैं और फंक्शन भी not equal हैं, because हमने कंट्रेरी इसकी जो है ना सपोजिशन की हुई है, सपोजिशन की हुई है, लेट किया हुआ है, फर्ज किया हुआ है। ओके, अब ऑन टू को देख लेते हैं। अगर हम बात करते हैं ऑन टू की, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने एफ ऑफ एक्स को वाई पुट कर देना है, वहाँ से आपके वाई की वैल्यू निकल आएगी, एक्स का क्यूब, यहाँ से आपने एक्स की वैल्यू निकालनी है, taking cube root on both side, तो क्यूब रूट कट जाएगा 3 के साथ, आपके पास x का जो आंसर आएगा x equal to Y की पावर 1/3 आएगा। ओके, तो then आपके पास जो आंसर बनेगा वो ये आएगा, पुट इन 1 करिएगा, दोबारा फिर 1 में पुट करना है, x जगह पे आपने y की लगा देनी है 1/3, तो ऊपर ऑलरेडी 3 पड़ा हुआ है, 3 के साथ 3 कैंसिल, तो सो हम कह सकते हैं f is on to, तो हेंस f is bijective. अगर ये 1 1 भी है और ऑन टू भी है तो ये बाइजेक्टिव भी है। और मैं दोबारा फिर रिपीट करने लगा हूँ ग्राफ का क्वेश्चन, ये जो 3 पॉइंट्स हैं लाजमी करिएगा। 1 1 के लिए एट मोस्ट 1 पॉइंट है, ऑन टू के लिए एटलीस्ट 1 पॉइंट है, और इसी तरह ही बाइजेक्टिव के लिए एग्जैक्टली 1 पॉइंट है। ग्राफ टच करता है कितने कितने पॉइंट्स पे, तो ये जो है ना इनमें से एक पक्का आपको पेपर में आ जाएगा। ये 3 लाइंस जो है ना इनमें से एक लाइन पक्की है पेपर में, याद रखिएगा, अच्छे से रट्टा ही लगा लें, इसे समझ के कर लें, जैसे मर्जी कर लें, लेकिन ध्यान से करिएगा, पेपर में आनी पक्की है ये वाली। अगर हम बात करते हैं तो आइडेंटिटी फंक्शन आपके पास एक ऐसा फंक्शन होता है जिस पे आप कोई भी इनपुट देते हो ना, कोई भी वैल्यू पुट करते हो तो आपके पास जो आंसर आता है वही आंसर आ जाता है दोबारा फिर। तो इसका मतलब है ये आइडेंटिटी फंक्शन है, input is equal to output, range, domain, codomain सब कुछ सेम, सब कुछ इक्वल आ जाएगा, ये आइडेंटिटी फंक्शन में होता है, ठीक है, याद रखिएगा। लो जी, सबसे पहले देखें जरा 1 1 2 2 3 3, जो आपके पास डोमेन है वही रेंज है, वही कोडोमेन है, बस। F of 1 equal to 1, f of 2 equal to 2, f of 3 equal to 3। तो ये इस तरह का पेपर में पूछ लेता है, याद रखिएगा। इस तरह पेपर में पूछता है h of 1 equal to 1, h of 2 equal to 2, h of 3 equal to 3। तो ये कौन सा फंक्शन है, आपने कहना है ये आपके पास आइडेंटिटी फंक्शन है। कौन सा फंक्शन है, आइडेंटिटी फंक्शन है, पेपर में पूछ चुका है, ठीक है, याद रखिएगा। इसी तरह ही ए ए बी बी और एक्स एक्स आ जाएगा। ओके हो गया, समझ लगी बात की। इसी तरह ही आप 0 0 1 1 2 2 आ जाएगा। ओके, ये मैंने सारा डिफाइन कर दिया। और इसे मैथमेटिकली जो हम शेप देते हैं ना, डिफाइन करते हैं, वो याद रखिएगा, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, ये इस तरह भी दे सकते हैं। F of x equal to x, y equal to x, या I of x is equal to x। समझ लगी ना बात की। तो यहाँ पे आप देखो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप लगाओ 1, यहाँ पे 1 लगाओ, f of 1 is equal to 1 आ गया, f of 1 is equal to 1 आ गया, देख लो। 2 लगाओगे f of 2 is equal to 2 आ गया, f of 3 is equal to 3 आ गया। समझ आ गई ना बात की। ये आइडेंटिटी फंक्शन को रिप्रेजेंट करने का तरीका कार है ये वाला, और ये मैंने सारी आपको एग्जांपल्स गो थ्रू करवा दी और PDF से आप खुद कर लेंगे, कर सकते हैं, ठीक है ना, कर लीजिएगा। कोई भी अगर फंक्शन है आपके पास वो आइडेंटिटी फंक्शन है तो वो बाइजेक्टिव भी होगा। ये आपने प्रूव करना है, आपकी एक्सरसाइज में एग्जाम्पल है, इसे आपने बाइजेक्टिव आपने प्रूव करना है, मतलब कि आपने उसे 1 1 और ऑन टू प्रूव करना है। ओके, कर सकते हैं ना, कर लीजिएगा आइडेंटिटी फंक्शन को, क्योंकि वो ऑलरेडी <laughs> बाइजेक्टिव होती है, ठीक है ना, आइडेंटिटी फंक्शन। हाँ जी, आगे देखें ज़रा, कांस्टेंट फंक्शन। कांस्टेंट फंक्शन ऐसा फंक्शन जिसमें आपके पास जितने मर्जी इंप्लीमेंट किए जाएं, एक नंबर पे ही आप यूनिफॉर्म जा रहे हो, कांस्टेंट जा रहे हो। 1 का y के ऊपर, 2 का y के ऊपर, 3 का y के ऊपर इमेज बन रहा है, तो ये कांस्टेंट फंक्शन है। F of 1 equal to y, f of 2 equal to y, f of 3 equal to y. Okay, तो रेंज इसका मतलब हो गया ये फिक्स होती है, इसकी रेंज क्या होती है इसकी, फिक्स, याद रखिएगा। ओके, कांस्टेंट फंक्शन में। और ये आपके PDF में हैंडआउट्स के ऊपर एग्जांपल है कि 7 के ऊपर ही सारे इमेज बना दिए उसने, तो ये भी कांस्टेंट यूनिफॉर्मली है। तो it mean के अब इसे हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं इस फंक्शन को, f of x equal to c, y equal to c और c of x equal to c। ये सेकंड ईयर की बुक है FSc की, चैप्टर नंबर 1, वहाँ पे ये फंक्शन दिया हुआ है, इस तरह का फंक्शन ये मैंने खुद से क्रिएट किया है, ये आपके हैंडआउट्स के ऊपर। ओके, समझ लगी बात की। अब ना 2 पॉइंट्स हैं नीचे लास्ट पे लिखे हुए हैं, वो हम डिस्कस कर लेते हैं कि अगर वो कहता है कि अगर डोमेन सिंगलटन है ना, तो आपके पास कांस्टेंट फंक्शन जो होता है ना वो 1 to 1 होता है। पेपर में उसने पूछा हुआ था ये वाला, कांस्टेंट फंक्शन की अगर डोमेन सिंगलटन है तो वो 1 to 1 होता है। वो क्या होता है, 1 to 1, 1 1 होता है। ओके, समझ लगी ना बात की, इंजेक्टिव होता है। और ऑन टू को सर्जेक्टिव कहते हैं, ऑन टू को कौन सा फंक्शन कहते हैं, सर्जेक्टिव, याद रखिएगा। उसके बाद वो कहता है कि अगर आपके पास को डोमेन सिंगलटन हो जाती है, को डोमेन सिंगल एलिमेंट आता है, जैसे ये डोमेन आपकी सिंगल एलिमेंट आई है, तो then वो ऑन टू होता है कांस्टेंट फंक्शन। कांस्टेंट फंक्शन अगर डोमेन उसकी सिंगलटन है तो then वो 1 1 होता है, अगर उसकी को डोमेन सिंगलटन है तो वो ऑन टू होता है। और ऑन टू को फंक्शन को सर्जेक्टिव फंक्शन कहते हैं और 1 1 को इंजेक्टिव फंक्शन कहते हैं। और 1 1 और ऑन टू अगर दोनों इकट्ठे आ जाएं तो उनको बाइजेक्टिव कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना जी। अगर हम आगे बात करते हैं तो आपके पास मजीद टाइप्स भी होती हैं फंक्शंस की, तो मैंने सोचा कि अगर आज स्टार्ट कर ही लिया है टाइप्स ऑफ फंक्शन तो वो भी डिटेल से हम पढ़ ही लेते हैं, ठीक है ना। तो देखो ज़रा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन भी होते हैं, ऐसे फंक्शन जिनमें वेरिएबल जो है ना पावर की शक्ल में होते हैं और ई इन्वॉल्व होता है वहाँ पे, तो वो आपके पास कौन से फंक्शन होते हैं, sine hyperbolic x is equal to e की पावर x minus e की पावर माइनस x by 2।
इसी तरह ही कोस का अगर हम बात करें तो माइनस की जगह पे प्लस आ जाएगा, माइनस की जगह पे क्या आ जाएगा, प्लस। इसी तरह ही टेन की अगर बात करें, दोनों को डिवाइड कर दो ऊपर नीचे रख के, 2 के साथ 2 कैंसिल, तो ये ऊपर वाला फैक्टर और ये नीचे वाला फैक्टर वैसे आ जाएगा। ये होता है जी exponential function tan hyperbolic x के लिए, कोस हाइपरबोलिक और साइन हाइपरबोलिक के लिए। आगे उसके बाद अगर हम बात करें तो लॉगरिथम फंक्शन आपके पास आ जाता है, लॉगरिथम फंक्शन जिसमें लॉग इन्वॉल्व होता है इक्वेशन के अंदर, उसे कहते हैं लॉगरिथम फंक्शन, ठीक है ना, लॉगरिथम फंक्शन। उसके बाद है ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस, साइन उसका उलट कोसिक, कोस उसका उलट सीकेंड, टेन उसका उलट कोट, ये ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस होते हैं। उसके बाद लास्ट पे जो है ना जान छोड़ने लगी हमारी, पॉलिनोमियल फंक्शन आ जाते हैं। पॉलिनोमियल फंक्शन ऐसे फंक्शंस जिनकी पावर पॉजिटिव होती है और बटे में भी नहीं होती, तो डिक्रीज भी होती है साथ साथ। देखो 4 है, 3 है, 2 है और यहाँ पे 1 है और यहाँ पे 0 खत्म हो गई, ना तो नेगेटिव हो और ना बटे में हो, वो पॉलिनोमियल फंक्शन होते हैं। समझ लगी ना बात की, जिसे उर्दू में कहते हैं कसीर रकमी, ये कसीर रकमी है। ओके, दुआ में याद रखिएगा, बड़ी मेहनत की थी आपको लेक्चर डिलीवर करने के लिए, बड़ी तैयारी की थी मैंने इसके लिए कि आपको अच्छे से अच्छे समय लगे और आपको जो है ना कंसेप्ट जो है ना एक एक आपकी चीज़ जो है ना वो क्लियर हो जाए फंक्शन को लेकर। I hope, मुझे लगता है कि अब कोई भी चीज़ रहती नहीं है जो आपको फंक्शन के बारे में बताना हो। दुआ में याद रखिएगा और मेरी तंदुरुस्ती के लिए, मेरे माँ बाप की तंदुरुस्ती के लिए दुआ किया करें। और मिलेंगे इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 17 में, और फोकस करें अपनी स्टडी के ऊपर, और हमारे लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सोशल मीडिया पे और हमें वायरल कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बड़ी मेहनत करते हैं। बस इतना ही आप करना है, आपने करना है हमारे लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने कैंपस में भी हमारे लेक्चर्स के बारे में बताया करें। दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मिलेंगे लेक्चर नंबर 17 में। अल्लाह हाफिज़।